हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। Welcome back to my YouTube channel Meetha knitting classes. आज की इस वीडियो में गाइस ऐसा डिज़ाइन शेयर करने जा रही हूँ जिस एक से आप दो डिज़ाइन बना सकते हैं। एक आप थाल पोस बना सकते हैं और एक LADDU GOPAL ji के लिए woolen dress बना सकते हैं, जैसे कि आप सबने वीडियो में देखा ही है। यहाँ पे देखिए, पहले हम डिज़ाइन को बनाना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हमने नीचे का जो डिज़ाइन बनाएंगे, इस ये जीरो से लेकर दस तक कोई भी LADDU GOPAL ji के लिए है, आप यूज़ कर सकते हैं। अगर थाल पोज बनाना है तो आप थाल पोज को बड़ा बना सकते हैं, बीच का डिज़ाइन सेम रहेगा और सेंटर वाला डिज़ाइन भी सेम रहेगा। चलिए अब बनाना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम चेन बनाएंगे। चेन पे हमें डबल क्रोशिया बना लेना है। डबल क्रोशिया बनाने के बाद यहाँ देखिए गाइस, हमें दो दो फंदे बना लेने हैं। इस तरह बड़ा आपको ये वाइट कलर से डिज़ाइन बनाना है, आप उतना बना सकते हैं। मैंने तीन राउंड बनाए हैं ऑलमोस्ट, तो हम तीन राउंड रेडी कर लेंगे। आपको अगर इससे ज़्यादा बनाने हैं तो आप उसको ज़्यादा भी बना सकते हैं।
ये देखिए गाइस, यहाँ पे हमने फर्स्ट राउंड में डबल क्रोशिया बना लिया है और इसे हम कंप्लीट कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने देखिए फ्रेंड्स कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ पे देखिए दो लूप्स लेंगे, दो दो लूप्स का एक एक बनाते जाएंगे। यहाँ पे मैंने वीडियो थोड़ा सा स्पीड में कर दिया है, इससे हमारा जल्दी कंप्लीट हो जाएगा और वीडियो ज़्यादा लेंथ ही नहीं रहेगी। डिज़ाइन बहुत ही इजी है फ्रेंड्स। ये देखिए, सिर्फ हमने दो दो लूप्स का एक एक लूप्स बनाते जाना है। I hope कि आज की वीडियो आप सबके लिए बहुत ही यूज़फुल रहेगी। आप सब गाइस मुझे फेसबुक पे और मेरे इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना लिंक दिया है। यहाँ पर देखिए, मैंने यहाँ पर चार राउंड कंप्लीट कर लिए हैं। अब हम नेक्स्ट अपना डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे। ये पांच राउंड का डिज़ाइन है। यहाँ पे जो हमने अब डिज़ाइन स्टार्ट किया है, इसमें देखिए फ्रेंड्स, सिर्फ इसी कलर से हमने डबल क्रोशिया बनाना है। सिंगल डबल क्रोशिया ही बनाना है। इसमें फंदे को ना ही बढ़ाना है ना ही हमें कम करना है। जितना हमारा राउंड है इसमें पूरे में हमें सिर्फ डबल क्रोशिया बना लेंगे। यहाँ पर देखिए, हमने वाइट कलर से ही डबल क्रोशिया ऐसे कंप्लीट कर लेंगे। अब हमने ब्लैक कलर लिया है। ब्लैक कलर से भी हमें सेम ऐसे ही करना है। पहले हमने दो की चेन बनानी है यहाँ पे, फिर डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसमें भी कोई फंदा हमें कम नहीं करना है, ना ही कोई फंदे को बढ़ाना है। जितना है बस हमें उतना ही डबल क्रोशिया बना लेंगे।
यहाँ पे गाइस हम कंप्लीट कर लेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने फ्रेंड्स कंप्लीट कर लिया ब्लैक कलर को भी। It look so awesome. अब हमने रेड कलर लिया है और ये हमारी बाउंड्री का थर्ड डिज़ाइन, थर्ड राउंड है। अब इस गाइस यहाँ पे देखिए नोट लगा लेंगे हम। नोट लगाने के बाद जो यहाँ पे ध्यान से देखिए कि इस बार हमने दो दो फंदे डालने हैं। एक होल में दो दो फंदे डालेंगे। पहले हमने एक एक डाला था और अब हमें दो दो करने हैं। जितने हमारे जितने हमारे पहले फंदे थे हमने उनको डबल कर लेना है गाइज। आई होप कि इजी से आप सबको डिज़ाइन समझ में आ रहा होगा। मैंने ऊपर रिटर्न में भी लिखा है। अब हमने दो दो डबल क्रोशिया डाल लेने हैं और इस राउंड को पूरे को भी हमें कंप्लीट कर लेना है। यहाँ पे देखिए गाइस हम इस राउंड को भी कंप्लीट कर लेंगे और फिर मैं पूरा काउंट डिज़ाइन कंप्लीट करके इस राउंड को दिखाती हूँ। यहाँ देखिए बनने के बाद ऐसा दिखेगा और देखिए गाइस कितना प्यारा लग रहा है, बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है कि ये देखिए अब हमारे फंदे बढ़ चुके हैं और ये ऐसे ऐसे फोल्ड होता जाएगा अब ये देखिए। अब हम अपना नेक्स्ट डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे। अब हमारा मान लीजिए तीन राउंड हो चुके हैं, अब हमारा फोर्थ राउंड है। फोर्थ राउंड में हमें और ज़्यादा फंदों को बढ़ाना है। अब नेक्स्ट कलर लेंगे, आपको जो भी कलर पसंद हो आप वही ले सकते हैं। यहाँ सबसे पहले हम नोट लगा लेंगे और नोट लगाने के बाद यहाँ पर देखिएगा हमें पांच पांच फंदे एक ही होल में डालने हैं। पहले हमने दो दो लिए थे, अभी हमने पांच पांच के मल्टीपल से फंदे डालने होंगे। तीन, चार और चौथा फंदा बनाएंगे और फिर हम पांचवा फंदा बनाएंगे। और नेक्स्ट जो दो फंदे गाइस हमने लिए, दो फंदे यहाँ पर छोड़ देंगे और एक में हम डबल सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और फिर एक की चेन बना लेंगे और दो पांच फंदे बनाने की फिर बना लेंगे। चार हमें फंदे बना लेने हैं और एक की हमारी चेन हो चुकी है, ऐसे हमारे टोटल पांच फंदे हो जाएंगे। फिर सेम वैसे ही करते रहेंगे, बस दो हमें फंदे छोड़ने हैं और एक सिंगल क्रोशिया बनाना है और पांच पांच डबल क्रोशिया हमने बना के और ये वाले राउंड को भी हमें कंप्लीट कर लेना है।
यहाँ पे देखिए गाइस मैं इस राउंड को भी पूरा कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। और देखिए गाइस कितना प्यारा डिज़ाइन हमारा बन के रेडी हो चुका है, बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है। अब लास्ट राउंड में हमें इस ब्लैक कलर से सिंगल क्रोशिया बना लेना है। देखिए हमारे पांच राउंड हुए, तीन और एक चार और पाँच, पांचवा राउंड है। पांच राउंड से ये डिज़ाइन को कंप्लीट हुआ है। आपको गाइस जो भी कलर कॉम्बिनेशन प्यारा लगे वही आप ले सकते हैं। देखिए यहाँ पे सिंगल हमें क्रोशिया बनाना है। यहाँ पे देखिए जो हमारा ऊपर वाला है बस वहीं से हमने सिंगल क्रोशिया बना के और इस राउंड को भी कंप्लीट कर लेंगे और हमारा डिज़ाइन बिल्कुल रेडी हो जाएगा। यहाँ पर देखिए गाइस मैंने कैमरे को ऊपर से करके दिखाया है और डिज़ाइन बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसे आप जिस तरह भी चाहें आप उसे कर सकते हैं। अगर ऊपर कम करना है ऊपर कम कर सकते हैं, नीचे जैसे अब आपको लगे। और सुई धागे से आप जोड़ना चाहते हो तो सुई धागे से भी जोड़ सकते हैं, अगर नहीं जोड़ना चाहते तो ऐसे ही ओपन भी रख सकते हैं, तभी बहुत ही प्यारा लगता है डिज़ाइन। इसको देखा है हम थाल पोश भी बना सकते हैं। अभी हमें LADDU GOPAL ji के ऊपर की ड्रेस बनाएंगे। सबसे पहले हमने चेन बनाएंगे यहाँ पे। यहाँ पे गाइस मैंने फिफ्टीन की चेन बनाई है। जहाँ से हमने स्टार्ट किया है पहले वहाँ पे हम इसे बंद कर देंगे। ये देखिएगा ध्यान से देखिएगा यहाँ पे अच्छे से। और यहाँ पे हम सिंगल क्रोशिया बनाकर इसको पूरे राउंड शेप दे देंगे। फिर हमें यहाँ पे डबल क्रोशिया बना लेंगे हम। इसमें हमने तीन राउंड कंप्लीट करने हैं। पहले जितने राउंड में हमारे डबल क्रोशिया हैं और उतने उस नेक्स्ट राउंड में हमने और डबल कर लेने हैं। यहाँ पर देखिए गाइस हम इस राउंड में हमें डबल क्रोशिया बना लेंगे। यहाँ पे हमारे पे फिफ्टीन डबल क्रोशिया बनेंगे और इस राउंड को पूरे को कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ देखिए गाइस मैंने कंप्लीट कर लिया है। और सेकंड राउंड में हमने फिफ्टीन के डबल कर लेना है, यानी कि थर्टी डबल क्रोशिया बनाना है। इससे थोड़ा सा हमारा साइज जो डिज़ाइन है बड़ा खुलता जाएगा।
ये तीन राउंड का डिज़ाइन है। उसके बाद में हमें नेक्स्ट डिज़ाइन इस पर स्टार्ट करेंगे। इसको भी हमने कंप्लीट कर लेते हैं गाइस। और हमारे ये थर्ड राउंड है। थर्ड राउंड में हमें फंदे को नहीं बढ़ाना है, चारों साइड से हम एक एक फंदे को बढ़ा सकते हैं और सिर्फ हमें एक एक डबल क्रोशिया ही बनाएंगे। यहाँ पे गाइस मैंने वीडियो की स्पीड काफ़ी तेज़ कर रखी है, इससे हमारा जल्दी डिज़ाइन कंप्लीट हो जाए। यहाँ पे देखिए बिल्कुल राउंड शेप में आ चुका है और ऐसे हमारा डिज़ाइन बनेगा। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ नीचे से हमने बॉडी का डिज़ाइन बनाएंगे। यहाँ पे देखिए पहले हम सिंगल क्रोशिया से करेंगे और फिर हमने यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाना है। अगर आपको साइज बड़ा बड़ा छोटा करना है तो आप अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। यहाँ पे फिर से हमने बंद करके बस तीन राउंड हमने यहाँ पे बना लेने हैं और फिर हमारे LADDU GOPAL ji के लिए या kanha ji के लिए ऊपर वाली ड्रेस भी रेडी हो जाएगी। ये मैंने बहुत ही ज़्यादा इजी वाला डिज़ाइन गाइस इस वीडियो में शेयर किया है। यहाँ पे देखिए गाइस ऊपर की ड्रेस बिल्कुल रेडी हो चुकी है, बहुत ही प्यारी बनकर रेडी हुई है। यहाँ देखिए बीच में हम लगा के या तो हमने यहाँ पे kanha ji के ड्रेस बना सकते हैं और चाहे तो आप थाल पोश भी बना सकते हैं इसको। ऐसे ही एक डिज़ाइन में दो दो डिज़ाइन बन के हमारे रेडी हो जाएंगे। बीच में हम फूल लगा सकते हैं कोई भी। Thank you guys for watching complete video.